शहर में लोगडाउं की चलते स्कूल के सेकडों वहन सालकों पर भूके मरने की नौपता पड़ी हैं। प्रशासन सपे स्कूल के बहानों को प्रशासन के कामों में लगाए और रोजगार प्रतान करें ऐसी मांग करती वे शहर के सिक्डों स्कूली बहांच साथ को ने चद्रपती चौप में अपनी मांगों को लेकर आंतुलंग किया कोविड-19 महमारी शुरू होने के बाद विक्राल स्थिती को देखती वे 23 मार्च 2020 से संपुन्न तेश में ना के बल लोगडान लगाया गया बलके विशेश रूप से स्कूलों को पुरी तरा बन कर दिया गया आलम ये है कि महमारी की उतार चड़ां में कई बार वैवसाई कती विद्यों को खोलने की अनुमत्ती दी गई किन्तो स्कूलों को अब तक शुरू ने क्या गया इस तिति में स्कूल वैंच सालकों की परिपारों पर अब भुक मरी की नौपता पड़ी है इसके मत्य नचल स्कूल वैंच सालक संकतने मुख्यमत्री उताव ठाकरी से जर्भातिक पेड़े स्कूल वैंच जालकों को 10,000 रुपे की आर्थिक मदद देनी के मांकी देकारेने कि वा नेत्याने आमाला सानोती पुर्वा कोंते उत्तर दिलेले नहीं आज या घडीला आमाला याओ लगला रस्त्यावर उत्राव लगला आनि ही कुमड़ी सोकन दिका है आमी पन एक सामाजीक घटका पैकि एक जबाबदार घटका होत सरकारला आमी आमचा कमा ही बन एक अउश्य देतो आहे आमी पन एक टैक्सपेयर आहे आपन सरकार चे जबादे जेका खाती असताथ प्रत्य खातेला आमी इंकम को प्रोवाइड करतो तो रोड टैक्स देतो इंकम टैक्स देतो प्रोफेशन टैक्स देतो सर्वर आनी फाइनेंसर लोगांचे पर आमी घर भरतो त्यांचे सुद्धा आमी पानन पोशन करतो हाँ असा एक मात्वाचा घटक त्याचा वरती कुन्ट अमारी के लोगडॉम में पूरी तरह बेरुज़कार होने की कारण परिबार का पालम पोशन करना दूपर हो गया है इसके चलते कई साल को द्वारा आत्म हत्या कर ली गए कुछ कोरोना से बादित होने की बाद आतिक प्रधाली की कारण इलाज नहीं करा पाने से जान कवा प सन राजकुमार बोहुट के साथ संचे बेरी की रिपूट